हेलो एव्रीवान, स्लाम अलेकुम और आलकम बैक तो आर चैनल निशास कोकिंग और व्लॉग्स उमीद करती हूँ आप सभी खैरियत से होंगे और अलहम दोला मैं भी आप सभी की दुआउं से बिलकुल ठीक ठाक हूँ और आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही जाइकेदार और बिलकुल क्विक और मज़ेदार बनने वाले चिकन मकमली हांडी की रेस्पी लेकर आगी हूँ जो मैंने चपाती रोटी की साथ सर्फ किया है सबसे बहले मैंने गैस पे रखी एकड़ाई और इस पे डाल लिया है लगबग 1-4 कप सरसो का तेल और गर्म हो जाने के आप देख सकते हैं हमारी प्यास गोर्डन फ्राय हो चुकी है इसी में मैंने डाल दिये लगबग 4-5 मीडियम साइज के रफली चॉपके हो गए टमाटर टमाटर को भी प्यास के साथ अच्छे से मिक्स कर देना है उसके बाद मैं डालती हूँ इसमें लगबग 2-3 यहां प फ्राय हो चुके है चलिए मैं इसे निकाल के ठंडा कर लेती हूँ इसी बीच मैंने कडाई में फिर से दुबारा से डाल लिया है 1-4 कप ऑईल मैं सरसो का इस्तमाल कर रहे हूँ आप चाहे तो रिफाइन का भी इस्तमाल कर सकते हैं आप मैं इसमें डाल देती हूँ लगब चिकन को डालने के बाद ओयल में एक बार हमें अच्छे से से मिक्स करना है ओयल के साथ ही आपको चिकन को लगबग 2-3 मिन तक फ्राय करना है और इसी के साथ मैं डाल देती हूँ लगबग 2 टी स्पून लसन अद्रक का पेस्ट और डालने के बाद एक बार अच्छे से मिक् चिकन फ्राय होना शुरू हो गया है मीरियम फ्लेम पर ही आपको करना ही इसारे काम और इस भी जो मैंने प्यास टमाटर और हरी मिर्श को फ्राय किया था वो जैसे कि आप सब देख सिते हैं चिकन हमारा हलका सा फ्राय हो चुका है मैंने लगबग इसे 10-20% फ्राय कर लिया है अब यहा पर कुछ मसाले हैं हल्दी धनिया पाओडर गरम मसाला लाल मिर्श नमक तो चली अस बको डाल देते हूं पानी लेकर उसे अच्छे से मतलब जो बोल था उसे अच्छे से थोड़ा सा हिला कर जो मसाला था पेस्ट था उसे डाल दिया इसी के साथ और सब मसाले को में अच्छे से चिकन के पीसिस के साथ मिक्स कर लेना है तो चलिए अब मैं से कवर कर देती हूं लगभग 10 से 15 मिंट मीडियम फ्लेम पर हमें इसे कुक कर लेना है और यहां पर 15 मिंट बात तो चलिए एक बात चेक कर लेती हूं मैं से तो अभी थोड़ा सा मुझे लगता है कि लगभग 10 तू 20 परशंट और इसे हमें कुक कर लेना चाहिए तो लगभग 10 मिंट तक मैंने इस तरह से ही से कुक कर लिया था 10 मिंट हो चुक है से कुक करते हुए और यहां पर मैंने ओल्व गर्म कर लिया यहां लगभग 1-2 cup मैंने पेल को गर्म किया है और यह मोती वाली हरे मिर्ज का इस्तामाल किया है मैंने से थोड़ा सा फ्राय करने के बाद इस तेल का मैने तलका लगा दिया है जो तो थोड़ी सी पोदीना पती अगर आपके पास अविलेबल हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं उससे जो उसकी जो महें कोती है वो बहुत ही मज़ेदार लगती है देखे आप देख सकते हैं हमारी आज की चिकन मकमली हांडी बनकर बिल्कुल तयार हो चुकी है जो बहुत ही ज चपाती रोटी के साथ या रुमाली रोटी के साथ बहुत ही जादा पसंद करती हूं और यहां पर मैंने रुमाली रोटी के साथ इसे सफ किया है जो इसके जायके को और भी मज़ेदार बना देता है उमीद कर देऊं कि आप सभी को आज की ये रेस्पी पसंद आई होगी वर्थ वाचिंग लगी होगी अगर आप सभी को आज की ये रेस्पी मज़ेदार लगे तो प्लीज जो नए विविवर्स हैं से चोटी सी गुजारिश मेरे चानल को जल्दी से फटाफट से सब्सक्राइब कर दे and don't forget to hit bell बिटन ताकि आने वली हर रेस्पी की हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे बहले में रेविवर्स को मिल सकें वीडियो को लाइक करें शेर कर दें मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ अलविदा दोस्तों अलाहाफिस बाई बाई